साथियों, ऐसा कहा जाता है और आपने भी जरूर सुना होगा कि सातों सुख किसी बहुत ही बिरले व्यक्ति को ही प्राप्त होते हैं। जन्म पत्रिका में इस प्रकार के योग कब निर्मित होते हैं कि व्यक्ति को सातों सुख प्राप्त हो। जी हाँ साथियों, इस श्रृंखला में हम चर्चा कर रहे हैं पंच महापुरुष योगों की और आज Kanya Lagna में बनने वाले हंस योग की हम चर्चा करेंगे, क्योंकि Kanya Lagna में जब हंस योग पूरी डिग्रियों और पूरे अंशों के साथ में यदि विद्यमान होता है तो वो व्यक्ति को सातों सुख अवश्य दिलवाता है। एक और बात जन्म में प्रचलित है, लोक में प्रचलित है कि व्यापार में झूठ बोलना पड़ता है, कहीं भी षड्यंत्र करना पड़ता है, गलत रास्तों का सहारा लेना पड़ता है, परंतु Kanya Lagna का जो हंस राजयोग है ये यदि व्यक्ति की जन्म पत्रिका में हो तो वो ईमानदारी के साथ में, सत्य के साथ में बहुत बड़े साम्राज्य को व्यापार के रूप में और व्यापार को साम्राज्य के रूप में स्थापित करता है। साच बराबर तप नहीं और झूठ बराबर पाप, जाके हृदय साच है ताके हृदय आप, ये कहा भी गया है। तो ईमानदारी व्यापार में रखना अत्यंत आवश्यक है। तो मेरे बहुत ही प्रिय और बेहद सम्मानित साथियों, हृदय की असीम गहराइयों से अभिनंदन, बहुत बहुत हार्दिक स्वागत। आइए साथियों, एक जन्म पत्रिका पर दृष्टिपात कर दें और ये Kanya Lagna की जन्म पत्रिका है। Kanya Lagna की ये क्यों हुई जन्म पत्रिका? क्योंकि लग्न में ही छह नंबर का अंक विद्यमान है। छह नंबर से शुरू हो रही जन्म पत्रिका को हम कहते हैं कि ये Kanya Lagna की जन्म पत्रिका होती है। साथियों, Kanya Lagna की जन्म पत्रिका में दो ऐसी परिस्थितियां होती है जबकि हंस नामक जो पंच महापुरुष योग है वो निर्मित होता है। सबसे पहली स्थिति होती है चतुर्थ भाव अर्थात सुख भाव, जहां पर कि आप नौ नंबर का अंक लिखा हुआ देख रहे हैं। यदि वहां पर गुरुदेव विराजमान हैं तो इसको भी हम हंस राजयोग कहेंगे। और साथ ही सप्तम भाव, जहां पर कि आप बारह नंबर का अंक लिखा हुआ देख रहे हैं, यदि वहां विद्यमान है तब भी हंस योग नामक जो पंच महापुरुष योग है उसका निर्माण जरूर जरूर होगा। साथियों, इस जन्म पत्रिका में गुरुदेव एक प्रबलतम योग कारक ग्रह है।
और Panch Mahapurush Yog जितने भी हैं वो केवल तभी निर्मित हो सकते हैं जबकि वहां पर वो ग्रह योग कारक हो। तो चर्चा की शुरुआत हम आज करते हैं चतुर्थ भाव में विराजमान गुरुदेव से। साथियों, इस चतुर्थ भाव अर्थात सुख भाव में गुरुदेव विराजमान है। कोई भी योग कारक ग्रह या कोई भी समग्रह किन किन स्थानों से संबंधित श्रेष्ठ परिणाम देता है। एक तो वो जिस घर का स्वामी है, दूसरा वो जिस घर में विद्यमान है, और तीसरा वो जहां पर दृष्टिपात कर रहा है। तो यहां पर बैठे हुए गुरुदेव चतुर्थ भाव में विराजमान है और गुरु जिन जिन चीजों का कारक होता है जन्म पत्रिका में, वो सब के सब लाभ भी इस हंस योग के कारण इनको मिलते हैं। तो गुरुदेव कारक होते हैं परिवार के, एक भरे पूरे परिवार के। तो इस जातक को अपने कुटुंब का, अपने परिवार का न केवल साथ मिलता है, बल्कि उनके सम्मान और उनकी प्रतिष्ठा इनके और दोषों के आपस में मेल जोल के कारण बहुत अधिक बढ़ जाती है। धन की जीवन में इनको कभी भी कमी नहीं मिलती है, कभी हो ही नहीं पाती है, और पुत्र संतान अति शीघ्र विवाह के पश्चात ही इनको प्राप्त हो जाता है और जीवन में निरंतर आकस्मिक धन लाभ इनको मिलते ही रहते हैं। गुरु की दशा अंतर्दशा में ये एक लग्जरी गाड़ी जरूर खरीदते हैं। बड़ी संख्या में प्लॉट या भूमि, अचल संपत्ति भी ये खरीदते हैं। ये चतुर्थ भाव है तो माता से इनका विशेष लगाव रहता है। घर का, और घर भी शायद शब्द छोटा है, हालांकि घर तो <clears throat> ईंटों, पत्थर और सीमेंट से नहीं बनता, परिवार के सदस्यों से बनता है। तो ये एक बड़े मकान का निर्माण भी गुरु की दशा अंतर्दशा में जरूर करते हैं। भाग्य इनका जबरदस्त ढंग से साथ देने वाला होता है और साथ ही प्रेम संबंधों में भी सफलता इनको अवश्य मिलती है। कुल मिलाकर के गुरु की दशा अंतर्दशा इनके लिए लग्जरी देने वाली ही साबित होती है। सप्तम भाव से संबंधित सारे के सारे लाभ इनको जरूर मिलते हैं, क्योंकि यहां पर सप्तमेश भी स्वयं गुरुदेव ही है। पार्टनरशिप ये यदि करते हैं तो उसमें भी इनको लाभ जरूर मिलता है और शादी के बाद में इनका भाग्योदय अवश्य होता है। इनका जो जीवन साथी है वो इनका ख्याल रखने वाला, दीर्घायु, विवेकशील इनको प्राप्त होता है। और यहां पर बैठे हुए जो गुरुदेव हैं वो अपनी पांचवी दृष्टि से अष्टम भाव को देख रहे हैं, तो ससुराल से संबंधित तो सारे लाभ इनको मिलते हैं। स्वयं ये दीर्घायु होते हैं और गुप्त धन भी इनको प्राप्त अवश्य होता है गुरु की दशा अंतर्दशा में। साथियों, यहां पर बैठे हुए जो गुरुदेव हैं वो अपनी सप्तम दृष्टि से कर्म भाव को देख रहे हैं।
तो कार्य में सफलता इनकी सुनिश्चित कर देते हैं वो। सम्मान इनको हर एक स्थान पर जरूर मिलता है और अपने पिता से इनको बहुत अच्छा लाभ, उनका आशीर्वाद, उनका मार्गदर्शन विरासत के रूप में इनको मिलता है। यदि ये कोई परीक्षा बड़े स्तर की तैयारी कर रहे हैं, सिविल सर्विसेज जैसी, तो उसमें भी इनको गुरु की दशा अंतर्दशा में जरूर लाभ प्राप्त होता है। साथियों, ये अपने कार्य में इतने पारंगत होते हैं कि ये कार्य के कारण एक सेलिब्रिटी का दर्जा प्राप्त कर लेते हैं, अधिकार संपन्न होते हैं। तो कुल मिलाकर के ये जो सारी स्थिति है ये एक प्रबलतम राजयोग की स्थिति निर्मित होती है। यहाँ पर बैठे हुए जो गुरुदेव हैं वो अपनी नौवीं दृष्टि से ट्वेल्थ हाउस को अर्थात व्यय भाव को देख रहे हैं। तो इनके जो खर्च हैं वो बड़े खर्च होंगे, परंतु वो सारे के सारे खर्च मांगलिक खर्च होंगे। विदेश से इनको लाभ मिलेगा और वृद्ध अवस्था इनकी शानदार ढंग से निकलती है। साथियों, यही सप्तम भाव में यदि गुरुदेव बैठे हुए हैं तो वो भी हंस योग का निर्माण करेंगे। तो दाम्पत्य जीवन के जितने लाभ हो सकते हैं वो तमाम लाभ इनको जरूर मिलते हैं। यहाँ पर बैठे हुए गुरुदेव अपनी पांचवी दृष्टि से लाभ भाव को देख रहे हैं, तो आय के एक से अधिक साधन इनके जरूर होते हैं। मित्रों का निर्धारण भी यहाँ पर इसी भाव से किया जाता है, तो इनको अपने मित्रों से समय-समय पर लाभ मिलता रहता है और अपने कार्य के ये एक विशेषज्ञ, एक स्पेशलिस्ट जरूर होते हैं। यहाँ बैठे हुए गुरुदेव अपनी सातवीं दृष्टि से लग्न भाव को देख रहे हैं और इनकी जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है उसको निश्चित रूप से वो बढ़ाने का कार्य करते हैं। आकर्षक व्यक्तित्व के ये धनी होते हैं। साथियों, ये दोनों स्थितियां जिसमें कि हंस योग का निर्माण हो रहा है, कब कब आपको लाभ नहीं प्रदान करेगी, क्योंकि अक्सर लोग आते हैं, कहते भी हैं कि आचार्य जी मेरी जन्म पत्रिका में हंस योग है परंतु मुझे तो अभी तक इसका लाभ नहीं मिला। तो सबसे पहली बात तो ये अपनी दशा अंतर्दशा में ही आपको लाभ प्रदान करेगा। आप देखिए कि कहीं वो अस्त अवस्था में तो नहीं, अस्त अवस्था में ये आपको लाभ नहीं पहुंचा पाएंगे। जिस किसी जन्म पत्रिका में गुरुदेव मारक होते हैं वहां पर इस योग का निर्माण ही नहीं होता। और फिर आप देखिए कि ये बलशाली कितने हैं। यदि ये स्वयं शून्य, एक या अट्ठाईस उनतीस जैसी अंतिम डिग्रियों के हो जाते हैं तब भी ये आपको लाभ नहीं पहुंचा सकते। साथियों, यदि इस प्रकार का कोई योग है और किसी कारणवश आपको हंस योग के लाभ नहीं मिल पा रहे हैं तो आपको चाहिए कि आप नियमित रूप से विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ अवश्य करें।
जीवन में किसी समस्या का सामना कर रहे हैं, जैसे कि शादी में देरी होना, पति पत्नी में मनमुटाव या तलाक तक की नौबत आ जाना, संतान का प्राप्त न हो पाना, नौकरी या धन प्राप्ति में बाधा आना, जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में किसी न किसी प्रकार की बाधा आना, तो आज ही अपनी जन्म पत्रिका का संपूर्ण विश्लेषण करवाएं और पाएं समस्या से सदैव के लिए मुक्ति।
साथियों, श्रृंखला हमारी ये आगे भी जारी है और अब हम बढ़ते हैं आज के हमारे कमेंट के चरण की तरफ। और आज का पहला कमेंट अंजू चक्रवर्ती जी ने लिख भेजा है। आपने लिखा है, गुरुदेव आपको बहुत बहुत धन्यवाद उपाय के लिए। अंजू जी, हमें धन्यवाद तभी मिल जाता है जब आपके चेहरे पर मुस्कुराहट आती है, आपके जीवन में बाहर आती है, किसी कष्ट पीड़ा से आपको मुक्ति मिलती है या आपकी कोई मनोकामना पूर्ण हो जाती है। साथियों, अगला कमेंट दाई बैन मक इस आईडी से आया और आपने हर हर महादेव और जय शनिदेव लिख भेजा है। तो दाई बहन जी, आपको भी आशीर्वाद हृदय की असीम गहराइयों से। अगला कमेंट अनीता घोष जी का है, प्रणाम गुरु जी आपने लिख भेजा है, तो आशीर्वाद हृदय की असीम गहराइयों से। तो साथियों, आज के लिए केवल इतना ही और इसी मंगल कामना के साथ में कि आप सभी स्वस्थ, समृद्ध और शांतिपूर्वक जीवन व्यतीत करें। नमस्कार।